हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों आज हमारे हिंदी प्रेक्टिस सेट का सेकंड पार्ट है। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, रामचरितमानस में समायोजित कुल कांड है ऑप्शन सी सात। हिंदी किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रभाषा कहलाई? अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस। हिंदी साहित्य का आधुनिक काल कब से प्रारंभ माना जाता है? ऑप्शन बी 1850 से। हिंदी भाषा को राजभाषा कब घोषित किया गया? ऑप्शन ए 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाते हैं और 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाते हैं। अंधेर नगरी चौपट राजा नाटक किसने लिखा? ऑप्शन सी भारतेंदु हरिश्चंद्र ने। पीपल पात सरिसमन डोला इसमें कौन सा अलंकार है? ऑप्शन बी उपमा अलंकार और पहचान सरिस है। संस्कृत भाषा के पहले कौन सी भाषा थी? ऑप्शन सी प्राकृत। उज्जवल शब्द का शुद्ध रूप है ऑप्शन सी उज्जवल। प्रदर्शनी शब्द का शुद्ध रूप है ऑप्शन डी प्रदर्शनी। सतचयन का संधि विच्छेद है ऑप्शन ए सत प्लस चयन। हिंदी का स्वर्णयुग किस काल में रहा? ऑप्शन बी भक्ति काल में। कलम तोड़ना मुहावरे का अर्थ है ऑप्शन डी बहुत अच्छा लिखना। पीताम्बर कौन सा समास है? ऑप्शन ए बहुव्रीहि समास। पीताम्बर कृष्ण के लिए प्रयुक्त होता है। पंचवटी कौन सा समास है? ऑप्शन बी बहुव्रीहि समास। पावक का संधि विच्छेद है ऑप्शन सी पो प्लस अक। जगदीश का संधि विच्छेद है ऑप्शन ए जगत प्लस ईश। हिंदी की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? ऑप्शन सी शौरसैनी अपभ्रंश से। अरबी भाषा का कौन सा शब्द है? ऑप्शन सी गुनाह। पंचगद्दा एक संख्यावाची शब्द है, अर्थ की दृष्टि से इसके अंतर्गत आने वाले पदार्थ हैं ऑप्शन सी पांच। हाथ का मैल मुहावरे का अर्थ है ऑप्शन बी तुच्छ वस्तु। साकेत के रचनाकार कौन है? Option B Maithili Sharan Gupt. Saraswati Patrika के संपादक कौन थे? Option B Mahavir Prasad Dwivedi. ढिंडोरा पीटना मुहावरे का अर्थ है बातों को प्रचारित करना। अंगुली में आटा गीला करना मुहावरे का अर्थ है व्यर्थ का काम करना। हाथ मलना मुहावरे का अर्थ है ऑप्शन बी पछताना।
दानवीर कौन सा समास है? ऑप्शन डी तत्पुरुष समास। निम्न में से कौन सा शब्द शुद्ध है? ऑप्शन सी आयोजित। कल्पना का विपरीतार्थक शब्द कौन सा है? ऑप्शन ए यथार्थ। तरी का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? ऑप्शन डी नौका। आंख का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है? ऑप्शन डी धात्री, जबकि चक्षु, अक्षी व लोचन आंख के पर्यायवाची शब्द है। सांप का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है? ऑप्शन सी खग। खग पक्षी का पर्यायवाची शब्द है, जबकि सांप के हरि, सारंग व भोगी पर्यायवाची शब्द है। रिक्शा किस भाषा का शब्द है? ऑप्शन सी जापानी। आस्तिक संक्षिप्तीकरण है। ऑप्शन बी ईश्वर के प्रति आस्थावान का। निम्नलिखित में से स्पर्श व्यंजन कौन सा है? ऑप्शन डी छह। निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम शब्द है? आम्र। निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द है? ये सभी कौवा, कोयल व कुत्ता। क्या का उच्चारण स्थान है? ऑप्शन ए कंठ। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? ऑप्शन डी आलस्य। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? ऑप्शन डी गिलहरी। क्षत्रिय शब्द में प्रत्यय है ऑप्शन बी ई लखनऊ शब्द में प्रत्यय है ऑप्शन डी ई। कनक का कौन सा अर्थ नहीं है? ऑप्शन ए चंद्रमा, जबकि धतूरा, सोना व नाग केसर कनक के अर्थ हैं। चुनाव में नेता लोग पानी की तरह रुपा बहाते हैं, इस वाक्य में पानी का क्या अर्थ है? ऑप्शन बी व्यर्थ। आप भले आए, इस वाक्य में भले क्या है? ऑप्शन डी क्रिया विशेषण। निम्नलिखित में से किस शब्द में आयन प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है? ऑप्शन ए नारायण में। किस लोकोक्ति का अर्थ वैभव क्षणिक होता है? ऑप्शन डी चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। पांच सात की लकड़ी एक जने का बोझ लोकोक्ति का अर्थ है। ऑप्शन ऑप्शन डी मिलकर काम करने से कठिन कार्य भी सरल हो जाता है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। काव्य में कितने रस माने जाते हैं? ऑप्शन सी नौ। मैला आंचल किसका उपन्यास है? ऑप्शन बी फणीश्वरनाथ रेणु का। अंग्रेजी शब्द ड्राफ्टिंग का भारत सरकार द्वारा स्वीकृत हिंदी अनुवाद होगा। ऑप्शन डी प्रारूपण। तो दोस्तों, यदि हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।